Hi everyone, आज के lecture में हम discuss करेंगे सयोजन अभीक्रिया जिसे हम English में combination reaction और वियोजन अभीक्रिया जिसे हम decomposition reaction के बारे में जानते हैं तो आएए हम देखेंगे कि कैसे सयोजन अभीक्रिया और वियोजन अभीक्रिया होती है उससे पहले हम समझेंगे कि रासाइनिक समिकरन जो हमने last lecture में सीखा है उसका use क्या है उससे हमें किस प्रकार की सूचना प्राप्त होती है तो एक रासाइनिक समिकरन को देख कर हमें यह समझ में आता है कि बड़े बड़े अक्षरों में जो अभीकारक और उत्पार लिखे जाते हैं उनका हम simple से उसे हम सुत्रों के माध्यम से दर्शा सकते हैं हम उनकी अवस्था को प्रदर्शित कर सकते हैं तथा उसमें कितने परमानू और कितने अनू हैं तथा मोल की संख्या को भी हम दर्शा सकते हैं जैसे एक प्रश ने लिया कि nitrogen gas hydrogen gas से अभी क्रिया करके ammonia का निर्मान करता है सबसे पहली बात कि यहां पर space जादा occupy हो रहा है दूसरा हम nitrogen gas और hydrogen gas का सुत्र जानते हैं तो हम उसके सुत्र का उप्योग कर सकते हैं जो है N2 and hydrogen gas देन हम देखते हैं कि ammonia को हम N3 के सुत्र से जानते हैं इन तीनों सुत्रों का उप्योग करके हम रासाइनिक समिकरन को संतूलित करते हैं और जैसे ही हम रासाइनिक समिकरन को संतूलित करते हैं तो हम जानते हैं कि N2 एक nitrogen एक परमानू है और nitrogen गैस बनाने के लिए हमें दो परमानू की आवशकता होती है hydrogen और hydrogen गैस बनाने के लिए H2 की आवशकता होती है और यहाँ पर total 6 परमानू है और ammonia के 2 अनू याद रखेगा बच्चो कि परमानू के सयोग से जब एक नई योगिक का निर्मान होता है तो हम उसे अनू कहते हैं अगर आपको तोड़ा भी confusion हो तो आप class 9 के 3rd chapter को जाकर बहुत अच्छे से समझे हैं वहाँ पर हमने बहुत अच्छे से discuss किया है तो यहाँ पर हमने परमानू और अनू के संबन से लिखा अगर यहाँ पर आप देख सकते हो जब रासायनिक समिकरण को पुर्ण रूप से हम संतूलित कर लेते हैं तो हम देखते हैं कि nitrogen के आगे जिसे हम coefficient बोलते हैं, जिसको हम आगे coefficient बोलते हैं, तो अब देख सकते हैं कोफिशन्ट में यहाँ पर one है जो दिखनी रहा है लेकिन यहाँ पर one होता है, तो यह एक mole, mole के माध्यम से अगर हम समझना चाहें, फिर हम देखते हैं कि hydrogen के आगे 3 ल 2 आयितन अगर हम ग्राम द्रविमान के बारे में जानते हैं तो हम लिख सकते हैं 28 ग्राम 6 ग्राम और 34 अब यह जानते हैं यहाँ पर हमने इतन के माध्यम से समझ रही हो मेरी हैं हम अगर स्टीपी में देखें the च्वार्थ 22.4 लीटर एक आयतन में होता है तीन जी से गुना और दो आयतन के लिए दो से गुना करते हैं उसके बाद हम अपने में टॉपिक पर आते हैं जिसका नाम है सईयोजन अभी क्रिया बच्चो यहां पर मैं जादा नहीं बोलूँगी आपको मैं एक्जामपल से सीधा समझाती हूँ कि अगर कोई दो पदार्थ ए और बी अभी क्रिया करके सिर्फ और सिर्फ एक उत्पाद का निर्मान करते हैं तो उसे हम सईयोजन अभी क्रिया कहते हैं या कॉंबिनेशन रियाक्शन करते हैं तो यहां पर G प्लस E प्लस F तीन डिफरेंट अभी कारक हैं जिन्होंने मिलकर सिर्फ एक उत्पाद P का निर्मान क किया है जिसे हम सायोजन अभीक्रिया से समझ सकते हैं तो यहां पर सबसे important जानने का बात है कि अभी कारत की संक्या हमेशा 2 या 2 से अधिक होगी और उतपाद की संक्या हमेशा 1 होगी यह fix है बच्चों यह बहुत important point है सायोजन अभी क्रिया में याद रखिएगा कैसे hydrogen gas oxygen gas सिक साथ मिलकर जल का निर्मान करते हैं एकल उतपाद है calcium oxide और gel मिलकर calcium hydroxide का निर्मान करता है और यहां पर आप देख सकते हो कि मैंने सभी की अवस्था को दर्शाया है यहां यहां पर gas solid और aqueous के माद्रम से मैंने सभी की अवस्था को दर्शाया है गैस हम जानते है gas liquid के लिए द्रवी अवस्था s solid मतलब ठोस अवस्था और aqueous मतलब जल का विलेयन तो यहां पर आप देखते हो दूसरे प्रेश एक्जामपल में कि calcium oxide जल के साथ अभी क्रिया करके calcium hydroxide और उश्मा देता है तो बहुत बच्चे कंक्यूज हो जाएंगे कि मैं यहां तो product दो दिख रहा है पर बच्चों हमें देखना यह है कि यह उश्मा उश्मा एक ऐसा उश्मा एनरजी है और यहां उश्मा का किसी भी क्रिया में उश्मा य दो धारन में देखते है कोईले का दहन, जल का निर्मान, magnesium oxide और iron sulfide बच्चों अब यहां पर कुछ बच्चे बोलेंगे कि मैं यहां पर दो जल है तो हम इसे तोड़कर ऐसे लिख दे तो यहां पर दो उत्पाद का निर्मान हो रहा है लेकिन यहां पर दो उत्पाद का नि हमें एक उत्पाद का निर्मान होगा, 1H2O मिलेगा, वियोजन अभी क्रिया है किसी अभिकारक को तोड़कर दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्मान, जैसे A को तोड़ने से हमें मिलता है B प्लस C, D को तोड़ने से हमें मिलता है E प्लस F प्लस G, अब देख सकते हैं अ और उस्तार के संख्या दो या दो से अधिक होगी कार्पोनेट अपना बेस्ट एक्जामपल है कभी एक्जाम में यही लिख देना यह हमें देता है क्याल्शियम ऑक्साइड प्लास और कारबन डायोक्साइड कैल्चेम ऑक्साइड रूप में चूने के रूप में यह सफेधी के रूप में करते हैं आप पुराने समय में लोग घर को वाइट वाइट वश करते हैं या उसे चमकाने के लिए सफेद रंग का उपयोग करते हैं या बुझा हुआ चूना यही होता है और जब यह आपके वायू के कार्बन डियोकसाइड के साथ मिलता है तो कार्बोनेट का निर्मान करता है तो मतलब अभी आप अगर अपने घरों को देखो और आपके घर में अगर चूने की सफेदी या कैलशियम कार्बोनेट है और संगममर का सुत्र भी कैलशियम कार्बोनेट होता है अब घटन के प्रकार क्या है तापन हीट हम किसी चीज को कैसे तोड सकते हैं बच्चों हम किसी चीज को तोडने के लिए हम हीट का उपयोग कर सकते हैं जैसे कैलशियम कार्बोनेट और hydrogen gas और oxygen gas में बदलने की प्रक्रिया विद्यूत के द्वारा की जा सकती है बच्चो ये बहुत important point है कि वियोजन या अपघटन अभिक्रिया में हम अभिकारकों को तोड़ कर नए उस पात का निर्मान कर रहे हैं इसका मतलब है कि हमें कोई उर्जा तो चाहिए हमें एनर्जी चाहिए उस अभिकारक को तोड़ने के लिए तो याद रखना कि कोई भी ऐसी अभिक्रिया जिसमें हमें उर्जा की आवशकता होती है उस रियाक्शन या उस अभिक्रिया को कम्प्लीट करने के लिए हम उसे उश्मा शोशी अभिक्रिया करते हैं समझ रहों अगर आप बाहर से एनर्जी सप्लाई कर रहे हो बाहर से उर्जा सप्लाई कर रहे हो अपने अभिकारक को तोड़ने के लिए तो ऐसे अभिक्रिया को हम उश्मा शोशी अभिक्रिया कहते हैं